तास कि हमारी इस classes में हम आगे discuss कर रहे हैं calculations के उपर calculate इन्दी formula के उपर बात कर रहे हैं तो सबसे पहले formula अगम पढ़ने जा रहे हैं तो हम पढ़ना चाहेंगा mathematical calculations mathematical calculation तो कि आपके बास माली जीकर मैं 20 लिखा और ठटी लिखा तो इनको तो सम करने के लिए और लेडी हमारे पास सम का फॉमूला है जिसका इस्तमाल करके इसको आप सम कर सकते हैं तो रिजल्ट आपका 50 आपका 50 आप दोनों डिफ्रेंस क्या है यह जो आप देख रहे हैं यह जो है मैतेमेटिकल है मतलब कि आपने मैतेमेटिकल सेंबर पासितमाल किया हुआ ठीक है ठीक है अब बट इन विल फंक्शन से सम जो आप देख रहे हैं एक इस फंक्शन ठीक है सर्थ ठीक है सर्थ ठीक है तो रुपर कि आपने इसका इस्तमाल को किया जो दिखा हुआ है सम तो ए आपके अमालेश है कि आपको हर एक काम के लिए इसकी जरूरी नहीं है इसके लिए आपके पास ए हो फंक्शन हो हो सकता है कि आपके पास इसके लिए मालेश है कि आपको ग्रोथ निकालना है अब ग्रोथ के लिए फंक्शन पते नहीं कि हया नहीं है तो इस सम का जो फॉर्मूला आप देख रहे हैं यह इन्विल्ड फॉर्मूला है और यह हमारा मैथिमेरिकल कल्कुलेशन है तो मैथिमेरिकल उपर्ड है कितने होते हैं प्लास होते हैं माइनस होता है हमारा डिवाइड होता है मल्टिप्लाइ होता है और हमारा प्लास माइनस दिवाइड मल्टिप्लाइड होता है यह हमारे पांच मैथिमेरिकल उपरेटर्स है थीक यह पास मिखेमेटिकल ऑप्रेटरस है तो आप इनकी मदद से आप अपने लिए क्लिकुलेशन कर सकते हैं जैसे कि मैंने बुला कि कौर्टर 1 जो हमारा है यह रहां कौर्टर 1 यह हमारा रहां कौर्टर 2 तो quarter to one में 50 सेल था quarter two में 55 सेल था तो हमें growth निकालना है किसका growth क्या होगा अब growth का formula एक्सल में मालेजन नहीं है growth का formula एक्सल में मालेजन नहीं है तो क्या करें तो आप उस इस कालकुलेशन है इस कालकुलेशन को आप अपने हिजाब से कर सकते हैं प्रीशन कालकुलेशन नहीं प्राइड भावाव तो क्या एक्सल में प्राइड़ों एक्सल में रहीं हे जाएड़ों तो तो अब मैं तने अरट करता है वो को करता है इससे कि मैं अजरा कि हम बात करें ऑफ दो वूद तो प्लिप थो अल्व ज्ट लीड फ़ाइट लेट्र ओपर वन डिवाइड वाइट वाइड वाइड वाइट वाइट तो लिटेस्ट माइनस ओल्डे डिवाइड बाई ओल्ड यह हमारा मेथनेर्ट को फॉर्मुला अब एक्सल में इसके लिए फॉर्मुला नहीं है तो हम क्या करेंगे यहां पीसी फॉर्मुला के लिखेंगे अब एंटर मानने पर रिजल्ट सही नहीं आएगा रिजल्ट सही क्यों नहीं आएगा रिजल्ट सही इसलिए नहीं आएगा कि अच्छार को नहीं है एक साथ एक तो हमारे करेंगे नहीं आएगा पर एक प्रक्राइब कि अच्छार कॉंद एक हैं अच्छार करेंगे हैं आएगा है क्योंकि हमने बॉर्च मेताओ फॉलोनी आप बोलती रिप्लाइश नहीं कर रहे हैं अब रेकेट करना पड़ेगा हाँ इसको बोलते हैं बूर मास का मितर तो बोल मास में तो है इसका इसमाल करते है कर दो कर दो दिख्यों होना है इसको परसंटल बढ़ा लिए अन्य परसंट हो गया इन पर अगर इसमें आगर आपको मजा नहीं आया तो एक और बताते हैं चलिए हमारे पास प्रिंस्पल है कि प्रिंस्पल हमारे पास शिप्टी थाउजन है तो रेट हमारे पास जो रेट है ओ है मान देजिए तेन परसंट और हमारा टाईम मान दिजी यह है हमारा पांग साद या पांग साद और एन यह हमारा मंध्री बारा है और मुझे जो है इसमें हमें यहाँ पर माउंट निकाला अब इसके लिए फॉर्मुले है एक्षेल में लेकिन आपको उन फॉर्मुले के ऊपर ट्रस्स नहीं है या उसी कल्कुलेशन को आपने प्रूफ डीडिंग नहीं किया बट आपकी जो मैथेमेटिकल कल्कुलेशन है Mathematical Calculations की P multiply by 1 plus R 1 plus R divided by N P multiply by N ठीक है? तो amount निकालेगा अब दूसरी चीह होदी है कि चलो हम Mathematical Calculation लगाने को तो लगा ले लेकिन problem क्या है? इसे problem क्या होगा? कि इतना सारा कैसे होगा calculation एक सार गलती होने का chances है क्या सर? पिर सर गलती होने का तांस बोज है तो हम क्या करें है तबीव हम इसको ब्रेक करेंगे ठीक है? ब्रेक मतला कि जिससे की R divided by N हम इसको select करेंगे बोलेंगे R जो है divided by N मतलब की बार पिर हम करेंगे यहां पर इसको select ती हो गया 1 plus R divided by N फिर हम power देते हैं कि इसको select किया 5 को अब पावर अफ एन मतलब की 12 निकला का! 1 12 12 N और फिर इन तोनोंका power लेकि इसका 60-क पावर निकालना है कि अधिनेटिक एक आती है और फिर इस पूर मल्टिप्लाइवाई करना है हमें इससे तो रिजल्ट आपको सामने है ठीक है तो आगे चल के आपको लेंदी दिखें तो उस पामुला को आप क्या करें एक्स्प्लेम करें तोर तोर के लगा है कि कैसा है उस फामुले को आप तोर के लगा है पामुले मिलएवाद का तोर के लना है अब तोर के तो हमें लगा दिया अब उसके प्रॉलम क्या हो रही है अब उसके नम्म प्रॉलम हो रही है कर उसको एक सिल में कैसे करें अब एक सिल में करने के लिए हम क्या करेंगे इसको कॉपी करते हैं और यहां माने के सी सेवेंटीन लेख रहा है तो सी सेवेंटीन लिंक इससे है तो मैंने क्या किया कि जो सी सेवेंटीन का फॉर्मूला है तो सी सेवेंटीन के उपर हमने बेशा है इसको प्राइब लिए जाए जाए तो यहां देखिये इन दोनों का पावर है तो यह हमारा दी सेमेंटीन है और जहां के हमारा दी सेमेंटीन आए वहां को पेज़ करेंगे प्राइब और जहां पर हमारा 12 फेर अलग-अलग लगाते हैं फिर इस लिगान लाते हैं कि पेश्म खरते हैं देख जाता है यह रहाँ फॉर्मूला अब इसको कट करके जहां रखना है हुआ रख दीजिए राम पर है ठीक है लेकिन हो सकता है कि इसमें आपको मजाद आया है कि दो एक और हम बताते हां पर यहां पर हमारे पास कॉस्ट है कि एक पुड़क्ट को हम 50 रुपीज में हमारा की कॉस्ट लगता है ठीक है ठीक है ठीक है अब हम 50 रुपीज का में लगता है तो मुझे इसका MRP निकाता है कि MRP हमें निकालना है कि MRP का है कि 5% मेनुटेक्ट्र रुपीज का होता है तेंपर सेंड डिस्टिबूटर का होता है फिप्टीन पर सेंड वोल्फिजर का एंड्वेंट्टी पर सेंड जो है पुटा है कि इसका रिटेलर का मतलब कि मैनुटेक्ट्र रुपीज का MRP 5% करता है उसको सेल करता है इसका 10% रिकाल लेगा और फिर इसमें एड़ करता है अलग से फिर इसको सेलेक्ट किया मुल्टिप्लाइब यह और फिर इसमें वो प्लस करता है फिर इसको मुल्टिप्लाइब यह से किया एंड प्लस करता है इस ठीक है अब यहां पर फाइप अब पहले स्कॉम मैनुवाली जो जो मैनुवाल है और डाल देते हैं यहां पर टेज बलसे यहां पर 15 परसेंट को और यहां पर हमारा 20 परसेंट को इसके बार हम इसको कॉपी करेंगे और यहां जहां हमारा सी फुर्टीन है इसके जगह पे हम प्राइकेट से टेस्ट कर जाए फिर वापस इसको कॉपी करते पर यहां जहां सी ट्वेंटी फाइव है समझ में आ रहा है आप लोगो में तर्ड आगे शलके आपको बहुत हीश्पुल होगा है है यहां पर हम इसको केस्ट लोगें करेंगे यहां पर हम इसको पेस्ट कर ज़ये हैं इसको मिष्टम्ट रटी पाइव है कि इसको विश्के जगातीस का प्रमला हो प्रूइब कि वापस इसको कॉपी करेंगे और यहां जाग D25 है इसको जवापस करेंगे कि वापस सो कॉपी करते है और यहां पे जहां E24 है यहां पेसको पेस करेंगे कि वापस सो कुपी करेंगे गाव कर्या एक है कि वापस एक रहां कि वापस एक वापस और वापस इसको हम कॉपी करते हैं कि यहां पर एक्सक्रंजी खोर में हम पेस्ट है अब इसको कट करके जहां ले जाने होगा अब बताईए कि क्या इतना लंबा फॉमुला आपनों लिख पाते हैं अब लिख पाते हैं अब लिख पाते हैं तो इस तरह से आप अपना होमबर्ग नोट कर लिजेगा तो कि मैं बाद दूश सकता हूं आपको ऐसे मुझे दस फॉर्मुले बना के देने हैं अब चलिए जैसे कि मैं आपको समझाया mathematical operator यहां पर plus minus divide multiply और यह आपका power उसी तरीके से हमारे पास जो होता है logical operator equal greater than, less than, greater than equal to, less than equal to and not equal to तो equal greater than, equal to, less than equal to and not equal to तो logical pattern मतलब क्या हुआ कि मानिजी आपको बहुत सारी number थे हैं तो मुझे चेक करना है कौन सा नंबर 50 से उपर है अगर आपको ज़स्ट एच चेक करना है कौन सा नंबर कौन सा जो है उपर है जब सिर्फ चेक करना तो उसके लिए हम लोग जनली इफ लगाते हैं यहां इफ लगाने की ज़रूद नहीं इसको स्लेक्ट कीजिए अब डारेक्टिव कर सकते गेटेदर 50 रिजल्ट आपका तू या फॉल्स आएगा लेकिन हम इस में कब लगाते हैं जब इस टू एंट फॉल्स के जगह पे जो है खुट का रिजल्ट के मुझे यहां पे ओके पेंडिंग कुछ इस तरह का रिजल्ट इसाइए तो उस केस में इफ लगाते हैं कि इफ हमने इसको स्लेक्टिया और मैंने बोला कि ओके अधर वाइज मैंने बोला पेंडिंग तू थीए कि इस चेक करता है कि अगर वी वन अगर टू है तो ओके शोग करेगा अधर वाइज वपेंडिंग को शोग करेगा करें तो एक इसकी पोपट्टि को भी समझ लीज इस क्या होता है लॉजिकल टेस्ट यहां के त्रू एन पॉल्स नीथे दूसरा फॉल्स हो तर दूसरी वारी को शो करें तो इसका काम यह होता है तो इसमें डारेक्ट लगाते हैं गेटर देन 50 और यहां सब्सक्राइब किया इसका पार्ट है इसके अंदर इसमें हम इसको यहां पर कमाइन करते हैं ठीक है सर अब चलिए कि कोई एक्जाम्पल हम देखते हैं इसके एक्जाम्पल में जैसे की मैंने पास यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर नेम लिखते हैं मैं चाहता हूँ जैसे यहां पर नाव लिखते हों तो यहां पर यहां पर इंदर यहां पर क्री हो जाएं इसके लिए इसके लिए हम आप लिखेंगे देखें यहां देंगे कि इफ अगर सामने वाली वैलू बी त्री इस ग्रेटर दैं जीरो अब यहां पर एक बात देखिए हमने गेटर दन जीरो क्यों लगाया गेटर दन जीरो लगाने का पॉपस यह है आपका कि ब्लाइंग की जो है जेटर दन ब्लाइंग कि ब्लाइंग सेल को जीरो समझता है एक सब ठीक है तो ब्लाइंग सेल को जीरो समझता है से कि पर जीरो किया और है तो उपरवाले में प्लस वान करे अत्रबाज ब्लाइंग तो ब्लाइंग मतलब कि इंवर्टर को मा ओप्रेंग क्लोज कर दिया तो ब्लाइंग हो गया अ ज्ब्लाइंग जद ग्लाइंग नजग ःप अब यहां पिर नहीं है अब यहां पिर जासे मैं पूजा ठीक है अब यह देखिए मैंने बोला कि सामने वाले वैलू अगर गेटर देन जीरो है मतलब कि उसमें कुछ डला हुआ है तो ओपर वाले वैलू में तो क्यों कि समझ गये तो ठीक है देखिए दिक्कत है आपने एक सिल्फ ब्लैंक शोरके मैंने अमा लिजे कि हमने लिए अगर तो प्लीज एक्स्प्लेंग में कि एरर क्यों आया अगर मैं यह तो ब्लैंक से लैंट इसको मैं प्लस करता हूं तो यहां कि वरा आ प्लस्टू करना था यहां पर आपर आपर हूं है है लो शुजित सर्थ कि अब साइट आइपीट इंडिया.com तो लॉग इंचल यह अंटेंग मिल जाए लाए लाए कि अच्छा पूल आपने जर इसमें प्लस्टू एट कर देंगे ना इस प्लस वन किया था नहीं नहीं समेजी आप भी कुछ बोल सकते हैं है आपने फीज दिया है कि लॉजिक समझ में नहीं है नहीं एक सिंपल सा है हम यह देखिए हमने कंदिक्शन दिया कि अगर सामने वाली रैलों गेटा देंग जीरो मतलब कि नेंगे कर से जो है अगर ओग जीरो से बढ़ा है तो जहां फॉम्वर लगा है वह अपने ऊपर वाली लास्ट्रिया नंबर में प्लस वन कर देंगे तू कर दिया यहां पे देखा तो प्लस वन यहां बेटू प्लस थी प्लस वन पोर प्लस वन पोर प्लस वन पाइए लोगा लेकिन जो आपने बाद में वैल्यू नहीं आ रही है इसका लोजिक क्या है यह बलाओ कि यहां वे एक मैंने इक रो आम ब्लाइंग फोलके नीचे आया तो यह एर रहा जिए इसमें नौर्मली चाहिए था एक आना चीए था जिरो प्लस वन भी करते तो एक आना चीए था तो पूचराओं सर क्यों आए क्यों नियां मैं समझाएंगे दुरा सा मैं आप लोगा ओपनिया जाना चाहता हूं कि आप कोई भी कॉकुलेशन कोई भी कलकुलेशन जो है आपसिस नंबर पे कर सकते हैं थिक है नंबर के साथ сама से लिखेंट लेस्ट की सिट नहीं ही कल सकते हैं तो यहाँ जो में और इंडी हिंट हो रहा है कि रही है इनवर्टेट कॉमा में ठीक है अब इनवर्टेट कॉमा में प्रींट होने के कारण क्या हो जा रहा है और टेक्स पे जाई इसी बात है कि हम किसी भी तरह का इस नहीं कर सकते हैं कर दो कर दो कर दो कि यह इसमें यह इसमें यह बताइए तर जैसे हमने पहले वाले पर फॉर्मला कर दिया रहा है कि यहां क्या हुआ कि यहां क्या हुआ कि जो है और जीरो है क्योंकि ब्लैंक से ट्रू पार्ट नहीं चला फॉल्स पार्ट चला तो क्या किया इसमें ब्लैंक को प्रिंट कर दिया राइट कि यहां भी क्या हुआ कि टूपार एक डिन जीरो है जीरो है जीरो है प्रट फॉल्स प्रट अब एक में क्या है ब्लैंक है मतलब कि इंवर्टर कमा ओपन औंड न्ग्लोज तो कि टेक्स्ट माना जाता है तीछलियों प्लस नहीं कर पाया और एरर दे दिया किसी वैलू का एरर जो देख रहे हो आप वो तभी आता है जब किसी टेक्स ने किसी तरह की कल्कुलेशन दा समझना है आप सुजित सर एक क्वेशन है एक्सेल में टोटल कितने प्रकार की एरर होते है बताएंगे जरे बताएंगे जितना मत देजिए खिले रही खिले रही खिले खिले तो इसका सॉलूशन क्या है अब इसका सॉलूशन ही होगा कि मैं सेंट लगाऊंगा इस इसको बोला ग्रेटर देन जीरो और हमने यहां पे बोला मैक्स मैक्स क्या करता है मैक्समम कॉमला होता है वो सेलेक्टे रेज में से बताता है कि सबसे हाइस्ट वैलू को जी है क्या है तो यहां पर हमने लिया और इसमें कर दिया और यहां पर हमने एफ को प्रेस कर दिया इसको पहले को अब नीचे इसको ड्राइग कीजिए समझे है नहीं समझ में नहीं है सर तर कुड्यू एक्स्पेंड वन्मोर टाइब एक और पर एक्स्पेंड केजिए न हाँ कर रहा हूं सर्व हाँ यह क्या है देखिए हमने क्या लगा है फामुला कि अगर बी टू गेटर देन जीरो ठीक है तो क्या करें कि इससे अपने उप्रवाले की जितनी वैलू है उसकी मैक्समम निकाले कि अगरे तो कि समझ दिया है तो प्लस वन होगा अब हमने इसको फ्रीज कर दिया अब यहां पर क्या हुआ कि यह अपने से उप्रवाले में मैक्स निकालना है तो मैक्स क्या करता है टेक्स को इग्नोर करता है तो इसमें क्या हुआ रिजल सिक्स ही आएगा तो सिक्स प्लस वन इन सेन दिखाएगा अरर दिखे जाने आपको क्या है अरो कि मुत कॉआ कि जो कि प्टी आएगा अरोम सालेंोगा हुआ पो पो इसा हाग कि अगर आगे बढ़ी तर एद पूछे कि कबसे तकरार था मैं अब यहां पर हमारे पास और यहां के नहीं है कि अब मैं चाहता हूं कि मेरा सिर्ल नंबर जो है वह फिप्टी तक कल्कुलेट हो फिप्टी के वादा नहीं हुआ है यहां हम करते हैं कि एक हम करेंगे कि अगर इसमें प्लस वर्ण करने पे अगर वो ग्रेटर दैन सिर्टी है तो ब्लैंक हो जाए नहीं तो इसमें प्लस वर्ण करें देखिए यांज देखिए प्लस बंटी हो जो इसमें प्लस वेंग हो जांग हो जाए भाह हो जाए व्रेटर जाए नहीं हो जाए यहां हो जाए यह तो बढ़िए कर दो हमार कर दो कर दो थुप कर दो कर दो कि अब नीचे ड्राइब करने से पहले मुझे वनको कि अबरेगा तो फोड़ से प्रीज करते हैं तो इसे पहले वाले आए तो इस कि इस एरल को को कि इस एहर को कि एक करने से पहले मतलब कि इस एरर जो हमेरा इस तो उस केस में हम यहाँ में लगाेंगे फॉर्मॉला एंधेर से पसे तो एक और नहीं आया इस ते इस और का क्लेम क्या करता है इस एर का formula करता है कि अगर उसके अंदर ने दो चीड़ान दो पाथ होता है उसका value उसरा इस value is error इस formula अगर error दिया तो यहां पर मैंने बुला कि blank show करो तो blank पर show करेगा ठीक है अब पिनाग जी प्लीज म्यूट कर लिजए आपके background से सो रहता है काफी अजीब सरो तो यहां पर क्या है 5 to 15 करना है तो जो इस टार्टिंग में मैनुवली हमने लिखा है उसके जगाव पर इसको लिख दीजे तो यहां आपका आगे कीज़े तक ड्रैक कर दीजे तो पता है इसका यूज क्या होता है जैसे आगे चलके आपको डेटा सो करना चाहते है कि बड़े डेटा में से बिट्मीन दो देट के बीच का लेटा दिखें दस से पंदरा तो हाँ पे मिठोड सेव होता है ज्यान देखेगा अब बात करते हैं दो कंदिशन की जैसे यहीं पर देख लिए अब मेरा यह वार्टी टू सिक्ष्टी हुआ तो यहां पर मोर दर वन कंदिशन को कि एक इसमें आप एक ही कंदिशन को नहीं दाए सकते हैं तो इसमें क्या करेंगे हम अगर एक ग्रेटर देन एक्वल टू थर्ती है अगर एक से जड़ा कंदिशन दाए सकते हैं अगर सारे कंदिशन टू होंगे तो रिजल्ट टू आएगा अधरवाइट खौश आएगा अब इसको इसके अंदर में आप डाल दीजिए कि एफ अगर टू हुआ तो यहां पर ओके अधरवाइट चेंदिए ठीक है यहां पर सब्जेक्ट होते हैं सब्जेक्ट वान टू त्री पूर फाइव इस तरह से अब माल लिजे कि सारे सब्जेक्ट का रिजल्ट अगर गेटर दें 33 हुआ तो रिजल्ट आया चाहिए पास अधरवाइज फी एक बार में तो एक ही चलता है तो उस केस में हम यहां पर फंगा लगाएंगे एंड का और सारा कंदिशन देंगे गेटर दन इक्वल टू 33 फिर इसको सेलेक्ट करेंगे और बोलेंगे जिक्वल टू 33 है विजल्ट ट्रू एंड फॉल्स में आएगा तो इसको आप जो है चेंज कर लेंगे कि इस यहां पर पास है अधरवाइज फीड़ है है आप साहँ से कॉल ऐगया था तो यह समझें आप एंड समझ गया है आपको पास आगया है तो यह सब्सक्राइब है इसमें एक कंडिशन यही मेरी नीचे टैन आ गई तब कह रिजल्ट आएगा यहां यहां पर टेन आ गई यहां टैन टैन दे दिए तब के रिजल्ट दे गई है कि क्योंकि एंड कहता है कि जितने भी आप हमारे अंदर लॉजिक लगाते हैं सब का रिजल्ट प्रू आना चाहिए अगर फॉल्स आएगा तो मैं फॉल्स रिजल्ट होंगा जब तक एवरी कंडिशन हमारा अगर टू नहीं हुआ तक हम टू नहीं नहीं और के अंदर अलग होता है और इसका पोजीट होता है जैसे माल ने जिसका हां आई बी प्रूफ है हमारा तो आई बीपूफ में चाहिए क्या पास्पोर्ट वोटर पैन अधिए उसमें से सिंगर कोई कंडिश देदिया जादा पूसकता है उसकेस में कि आप तर लगाना है जिसने होता है एक होता है एक होता है यह होता है नो हमारा ना यहां है है को एक मिल्स इसको तू देगा है ठीक है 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 इक्वाल टू वाई है है ट्रू आगे है लेकिन इसी में आपको यह हुआ कि नहीं मुझे इसमें से इसलिए कि पैन अमारा कमपसरी है और इन तिनों में से कोई एक चाहिए मिले दो आइडी चाहिए एक hani पासपोर्ट तो रहिए बागी इन में दोनों लगाएं यहां पर इसको किया इकटाओ नमें डाल दिया और अर के उंदर में बाके तिनों को दाल तो यह आपके उपर डिपेंड करता है तो डोनों कॉम्पेंट कभ यूजओंगे फिर फिर से समझाएं नहीं जैसे कि आपके पार चार इंपूर्ट्स है जिम्हें से एक जो है और वह कंपश्री है बाकित तीन जो है उसमें से कोई एक चाहिए आपको कि मालेजी के कंपणी कर रहे हैं कि आपको विदेश हमारे आगे आपको बिदेश भी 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 भड़ा सकता है काम गणने के लिए तो हमाई रिक्वाइमेंट है कि आपके बाद पासपोर्ट तो और नहीं चाहिए अब पासपोर्ट के अलाबाग एक और प्रुपार्वाफ दे दो इडियल दे दो अधार दे दो तो तो अब बात करते हैं स्लैड स्लैड ग्रेटिंग सिस्टम मालिजें कि स्कोर है यहाँ तो तो खता है कि अगर लेश दैन फुट्टी है तो हम देना चाहते एक ले कि 42 60 है तो देना चाहते हैं दी ग्रेट मां की जिए और बी होगा और गेटे दैन सिक्स्टी है तो हम देना चाहते हैं एक लेट हमजें तो इसमें हम देख रहे हैं कि हर नंबर के लिए कुछ ने कुछ है तो यहां पर लगाएंगे वह फार्मुला कि इफ अगर एक लेश देनल इक्वल टू पर कि तो यहां पर सी आजाया है कि एक ओर इफ लगाएंगे कि इस अगर एट लेश टैनिक कौल टू 60 है तो यहां पर भी आए फिर एक और इफ लगाएंगे यहां पर इसको सेलेक्ट करेंगे कि अगर ग्रेटर देन 60 है तो इस तरह से ग्रेडिंग सिस्टम दालेंगे क्या हुआ इसमें का हुआ कि हर एक इफ दूसरे इफ के फॉल्स पार्ट में अगर 40 हुआ तो सी को सो करेगा इन बागी ओंगर कर देगा अगर यहां पर 60 हुआ तो बी को सो करेगा बागी को इग्नौर कर देगा तो इसको बुलते है या ग्रेडिंग सिस्टम समय नाया सर अगर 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 करते हैं तो वहां पर देन 60 और वह से हम फॉर्मिला पॉर्मिलिट करेंगे तो चलेगा हां आप अब कंडीशन तुमेरे हिसाब से मैंने कदम कर दिया अगर एक टेक्स्ट की है पर मैं टेक्स्ट आज भी करा रहा हूँ को कि इससे पहले टेस्ट आपको देना होगा तो मैं इस से लेटेर कुछ questions देज रहा हूं आपको, ठीक है, इन questions को एक बार आप लोग कीजिए, करके मुझे बेजिए, उससे मुझे पता चलेगा कि आखिर आपने कितना सीखा है if को, क्योंकि if जो है, very important है, क्योंकि आगे चलके यह आपको बड़ा काम आएगा, क्योंकि जब तक, जब तक आप इसको नहीं समझेंगे, तब तक आप इसको नहीं समझ पाएंगे, अरी, आपकी recording कहां से डाउनलोड करना है, एक तो फर्स टैम तो लिंक आया था, उसके बाद लिंक नहीं आया, सर, देख लिए आपकी involvement हुई नहीं है, आज मैं अपने details देज देता हूँ,